d Pharma के एग्जामिनेशन pattern में बहुत बड़ा बदलाव हुआ है, जानेंगे इस वीडियो में। जैसा कि आप सभी को पता है, हाल ही में जो है d Pharma के लिए pci ने नया सिलेबस जो है नया सिलेबस लाई है और ये नए सिलेबस के अकॉर्डिंग इन्होंने जो है नया एग्ज़ाम pattern यहाँ पे रख दिया है d Pharma स्टूडेंट के लिए। तो वो क्या एग्ज़ाम pattern होने वाला है डिटेल में डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। आपकी डिस्प्ले पे भी शो हो रहा होगा d Pharma एग्जामिनेशन 2022, यानी कि 2022 और 23 बैच के लिए ये एग्जामिनेशन pattern होने वाला है, एग्जाम का pattern होने वाला है। किस तरह से क्वेश्चन आएंगे, किस तरह से आपके कितने क्वेश्चन आएंगे, किस तरह से शॉर्ट वेरी शॉर्ट, ये सारी चीज़ें इस डिटेल में बात करेंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहले आप सभी को पता है कि आपका जो एक्सटर्नल एग्जाम होता था d Pharma का, वो 80 नंबर का एक्सटर्नल एग्जाम होता था, जिसमें क्या है इन्होंने दे रखा है यहाँ पे लॉन्ग क्वेश्चन। लॉन्ग क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे आपके जो है सात क्वेश्चन लॉन्ग क्वेश्चन आएंगे, जिसमें आपको छः क्वेश्चन करने कंपलसरी है, छः क्वेश्चन आपको अटैम्प्ट करने पड़ेंगे। और यहाँ पे देखें तो <clears throat> छः क्वेश्चन, पाँच नंबर का एक क्वेश्चन है, इस हिसाब से आपके जो है तीस नंबर के लॉन्ग क्वेश्चन हो जाते हैं। तीस नंबर के आपके लॉन्ग क्वेश्चन हो गए। उसके बाद में बात करें शॉर्ट आंसर्स की, तो शॉर्ट आंसर की बात करें तो यहाँ पे 11 क्वेश्चन आपको दे रखे होंगे, जिसमें से आपको 10 क्वेश्चन अटेंड करने होंगे और तीन नंबर का यहाँ पे शॉर्ट क्वेश्चन, शॉर्ट आंसर होने वाला है। तीन नंबर का आपका शॉर्ट आंसर होने वाला है, यानी कि 10 क्वेश्चन गुणा मल्टीप्लाई तीन, तो यहाँ पे 30 नंबर के आपके शॉर्ट होने वाले हैं। वही ऊपर लॉन्ग भी 30 नंबर के और शॉर्ट भी आपके तीस नंबर के होने वाले हैं। उसके बाद में ऑब्जेक्टिव्स की बात, जैसे कि आपको बी फार्मा में भी देखने को मिलता है एग्जाम pattern, सेम उसी की तरह यहाँ पे इन्होंने d Pharma के लिए भी यहाँ पे रख दिया है नए बैच के लिए, जो नए pci ने नया जो गाइडलाइंस पास की है उसके अकॉर्डिंग मैं बता रहा हूँ आपको। बीस क्वेश्चन आपको ऑब्जेक्टिव्स देखने को मिलेंगे, जिसमें आपको एक नंबर का, एक नंबर का होगा एक ऑब्जेक्टिव, बीस नंबर के आपके ऑब्जेक्टिव्स हो गए। तो लॉन्ग आंसर की बात करें तो आपको जो है छः क्वेश्चन अटेंड करने हैं, पाँच नंबर का एक है तो तीस के हो गए। शॉर्ट की बात करें तो आपको जो है दस क्वेश्चन दिए रहेंगे, तीन नंबर का एक, एक जो है क्वेश्चन होगा आपका, तीस नंबर हो गए। वहीं शॉर्ट के ऑब्जेक्टिव्स की बात करें तो ऑब्जेक्टिव्स में आपको जो है बीस नंबर, बीस क्वेश्चन दिए रहेंगे और एक नंबर का एक जो ऑब्जेक्टिव्स है वहीं आपको बीस नंबर यहाँ पे मिल जाएंगे। तो टोटल की बात करें तो टोटल अस्सी नंबर हो गए। वहीं बात करें एक्सटर्नल एग्जामिनेशन की तो बीस नंबर आपके सेशनल्स के होते हैं, यहाँ पे बीस नंबर आपके सेशनल और अस्सी नंबर आपके एक्सटर्नल एग्जामिनेशन, जिसका एग्जाम pattern मैंने अभी आपको बताया। तो I hope आपको ये जो है नया जो pattern है, pci ने नया pattern दिया है, वो आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको समझ में आ गया हो तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब, ऐसे ही फार्मेसी से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए। Thank you.